अलसी के बीच डाइविटीज से लेकर कई अन्य बिमारियों के लिए इलाज में फाइदेमंद है जसका इस्तमाल चाय और स्मूदी के रूप में किया जा सकता है लेकिन क्या आप जाते हैं कि अलसी के बीजों से आप अपने बालों के लिए हेर जल भी बना सकते हैं यह आपके बालों के लिए काफी अच्छा है और बालों को स्वस्त्थ रखने में मददकार है क्योंकि अलसी के बीजों में ओमेगा 3 फैटी एसीड, प्रोटीन, फाइबर और एंटी आक्सिडेंट्स होते हैं जो आपके बालों को मजबूत और स्वस्त्य रखने में मदद कर तो चलिए दोस्तों देर किस बात की शुरू करते हैं एक चौथाई कप अलसी के बीच, धाई कप पानी, स्टॉकिंग यानि की पतला सूती कपड़ा, अलॉवेरा और एसेंशियल ओयल सबसे पहले आप पानी में अलसी के बीजों को डालें और बर्तन को बर्नर या गैस पर रखें अब आप इसे लगबख 10 मिनिट तक गैस में रखकर उबा लें आप इसे मीडियम आज में ही रखें क्यूंकि अलसी के बीच पैन में नीचे चिपक सकते हैं आप इने तब तक पकाई जब तक कि ये फ्लैक सीड्स जेल जैसी स्थिरता में ना बदल जाएं ध्यान रखें कि ये ना बहुत मोटी और ना बहुत पतली लेयर में हो जब ये एक मीडियम लेयर में जेल की तरह दिखने लग जाए तो आप इसे गैस से हटा दे और ठंडा होने दे ऐसा करने पर ये एक गाड़ा जेल बन जाएगा अब आप इसे एक कांच के जार में स्टोर करने के लिए स्टॉकिंग यानि एक पतली कपड़े की मदद से निचोड़े और जार में जेल स्टोर करें जब ये जेल जार में स्टोर हो जाए तो आप इसमें अलोवेरा जेल और एसेंशिल ओयल मिलाएं ये जल को एक अच्छी खुश्बू देगा अलोवेरा जल और एसेंशिल आउल आपके बालों को स्वस्त रखने में भी मददकार है इसलिए आप टी ट्री आउल या फिर लेवेंडर आउल मिला सकते हैं अब आप इसे स्टोर करके फ्रिज कर सकते हैं और लग भग एक महीने तक इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो बालों में जल इस्तमाल करने से पहले हमेशा ध्यान रखें कि आपके बाल दूले हुए यानि साफ होने चाहिए ये आलसी के बीड से बना हेयर जल आपके बालों को मौशिराइज करने में मदद करेगा और आप इससे अपने बालों को करल करने में या मन चाहा स्टाइल पाने में इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों आज के लिए इतना ही कॉमेंट के माधियन से जरूर बताएं कि आपको एक्सपीजिंस कैसा रहा और आपको कितना फाइदा मिला हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब वीडियो को जाद से जादा शेर कीजिए और देखते रहें डेली ब्यूटी केर हम जल्दी मिलेंगे दिलचस्पी वीडियो के साथ तब दख ख्याल रखे खुब सुरब दिखते रहें नमस्कार